अगर परमवीर के मैं बॉस की बात करूं तो वो Anil Deshmukh थे। बॉस पर उनके एक नौकरशाह गए जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट में कहा कि सौ सौ करोड़ की उगाही करवाते हैं Anil Deshmukh, वो नहीं माने, उन्होंने नॉर्मल कहा नहीं माने, उन्होंने चिट्ठी दी नहीं माने। उसके बाद अब हाई कोर्ट ने जब, अ, CBI इंक्वायरी ऑर्डर कर दी है तो उसके बाद इस्तीफा देते हैं। देखिए, देवेंद्र फडणवीस जी ने जो किया है वो कमेंडेबल है, नहीं तो Maharashtra सरकार ने इस केस को दबा दिया था। वाजे ने पहले ही मनसुख हिरेन की हत्या कर दी थी, कहीं ना कहीं जो चीजें अभी तक निकल कर आ रही हैं, केस दबाने की कोशिश हो चुकी थी और तमाम सारी चीजें थी, केस को दबाने की कोशिश की गई, सब कुछ हो गया था, लीपापोती करके ये एक दिखा दिया गया था कि मनसुख हिरेन ने वहां पर गाड़ी खड़ी की और उसके बाद उन्होंने सुसाइड कर लिया डर के मारे, वो थ्योरी बन चुकी थी। अगर देवेंद्र फडणवीस जी इस चीज में फैक्ट्स लेकर नहीं आते, तथ्य लेकर नहीं आते, तो ये इतना सब कुछ निकल कर नहीं आता।
सबसे बड़ा सवाल उठ रहा है कि CBI जांच के आदेश दे दिया हाई कोर्ट ने Anil Deshmukh को और उसके बाद Anil Deshmukh ने इस्तीफा दे दिया है, क्या कहेंगे इस बारे में?
मुझे लगता है ये इस्तीफा शायद, अ, महीने पहले हो जाता तो ज्यादा बेहतर रहता, नैतिकता की बात होती। कमाल की चीज ये है कि अगर परमवीर के मैं बॉस की बात करूं तो वो Anil Deshmukh थे। बॉस पर उनके एक नौकरशाह गए जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट में कहा कि सौ सौ करोड़ की उगाही करवाते हैं Anil Deshmukh, वो नहीं माने, उन्होंने नॉर्मल कहा नहीं माने, उन्होंने चिट्ठी दी नहीं माने। उसके बाद अब हाई कोर्ट ने जब, अ, CBI इंक्वायरी ऑर्डर कर दी है तो उसके बाद इस्तीफा देते हैं। आप दुनिया भर की चीजें कर रहे हैं, मुझे समझ में नहीं आता कि कुर्सी से क्या फेविकॉल लगाकर चिपक गए हैं कि छोड़ नहीं सकते। अरे भाई, अगर आप क्लियर होंगे तो आ जाना वापस इस देश में। पहले ऐसा बहुत बार हुआ है। जमाने में जब आडवाणी जी पर आरोप लगे थे, उन्होंने इस्तीफा सर लोकसभा से भी दे दिया था कि जब तक ऐसा नहीं होगा मैं लोकसभा में भी नहीं आऊंगा। देश को इस तरह के एग्जाम्पल्स की जरूरत है, लेकिन एग्जाम्पल्स की तो हम इनसे उम्मीद नहीं कर सकते, लेकिन इतना तो जरूर है कि जिस तरह से Maharashtra में जो कांड चल रहे हैं, इनको देखते हुए यह तय है कि कोई भी गृह मंत्री आए, हालात कमोबेश ऐसे ही रहने वाले हैं। आज इतने दिन हो गए हैं, हर छोटी चीज पर बयान देने वाले Uddhav Thackeray बोल नहीं रहे हैं इतने समय से। लास्ट बयान उनका Sachin Vaze को लेकर उसके समर्थन में आया था कि Sachin Vaze कोई लादेन नहीं है। उस दिन के बाद से अब पता नहीं उनका स्टैंड चेंज हुआ है कि नहीं हुआ है, या वाजे के गम में अभी तक बाहर नहीं आ रहे हैं। Shivsena ने अपना जीरो टू हंड्रेड पूरा स्टैंड वाजे को लेकर बदल लिया है, लेकिन वो बाहर निकलकर आकर कह नहीं रहे हैं, बता नहीं रहे हैं साढ़े बारह करोड़ Maharashtra की जनता को कि ये सौ करोड़ का स्कैम क्या है। एक शहर से अगर इतना ज्यादा पैसा कलेक्ट कर रहे थे तो बाकी Maharashtra से आप क्या करते हो? कोरोना में आपका हाल बुरा है, आप सबसे नंबर वन पे हैं, सिचुएशन आपकी बेहद खराब है, बावजूद उसके आप इस तरह के तमाम कंट्रोवर्सीज में और प्रॉब्लम्स में फंसे हुए हैं, लेकिन फिर भी आकर बयान देने को तैयार नहीं हैं। सड़क पर एक कुत्ता अगर मर जाए तो उस पर भी narendra modi जी का इस्तीफा मांगने वाले लोग आज इतना डरे हुए हैं, इतना डरे हुए हैं कि एक बयान देने को तैयार नहीं है। मुझे लगता है कि इंट्रोस्पेक्शन की जरूरत है और सरकार किसी की भी बने वो महत्वपूर्ण नहीं है, ये रहे ना रहे, क्या हो क्या नहीं। महत्वपूर्ण ये है कि पुलिस के एक जवान ने आतंकवाद जैसी घटना की, 100 करोड़ की फिरौती का मामला सामने आया और इस तरह की चीजों पर अब से पहले Anil Deshmukh को एक्शन लेना चाहिए था, अब तो बहुत लेट है।
आपने बोला, अभी जिक्र किया कि जो पहले प्रधानमंत्री narendra modi से इस्तीफा मांगने वाली बात आई, तो सबसे बड़ी जो बात उठती है कि एमवीए जो सरकार चल रही है, महाविकास अघाड़ी, वो तीन के साथ चल रही है। राहुल गांधी राफेल का मुद्दा बड़ा लेके आते हैं, जो अभी फिर दोबारा राग अलापते रहते हैं, ठीक है, और उसके बाद बार बार प्रधानमंत्री को चोर जरूर कहते हैं, लेकिन जब खुद की पार्टी में चोर शामिल है उस पर मौन व्रत रख रखा और Uddhav Thackeray तो कुछ बोलने को तैयार नहीं है।
देखिए क्या बोलेंगे, एक तो माता जी और बेटा तो हेरल्ड केस में जमानत पर हैं दोनों, जीजा जी ऑलरेडी जमानत पर हैं, ले देकर बस बहन जी बची हैं, वो भी कहीं ना कहीं किसी ना किसी केस में आ ही जाएंगे, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। फिर उधर उनकी Maharashtra की सरकार पर हंगामा आ चुका है, संकट के बादल हैं ही। बोलेंगे कैसे, किस मुंह से बोलेंगे? जहां तक बात उनकी है राफेल की, राफेल को लेकर उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में माफी मांगी है लिखित तौर पर। जहां तक Congress की बात है, Congress करप्शन पर किसी और को इस देश में कम से कम आने वाले 100 साल तक तो नहीं घेर सकती, क्योंकि उनकी खुद की पार्टी करप्शन की जननी है। मेरे देश के फाइनेंस मिनिस्टर और होम मिनिस्टर रह चुके एक व्यक्ति जब 100 दिन जेल रह के आ चुके हैं तो वो क्या किसी को जवाब देंगे, किसी को लेकर क्या बात कहेंगे? नंबर वन। नंबर टू, अगर हम राहुल गांधी की बात करें तो मुझे लगता है आजकल वो अलग टेंजेंट में है, आजकल आइकिडो सिखा रहे हैं, केरला में जाकर चुनाव प्रचार में व्यस्त हैं। उनको Maharashtra की शायद सिचुएशन ना हो, याद ना हो, क्योंकि मुझे लगता है उनके पास जो वो डेस्क है उसमें बहुत ही कम डेटा आ पाता है, तो एक समय पर वो एक ही बात कर सकते हैं और उसमें भी 100 में से 90 गलत ही करते हैं। लेकिन फिर भी मैं इतना मानता हूं कि हाँ, उनको कम से कम इतना तो बताना चाहिए, क्योंकि एक हिस्सा Congress भी है, सरकार वहां पर मिनिस्टर्स भी हैं उनके सरकार में, तो कहीं ना कहीं जवाबदेही तो तय होती है। लेकिन अभी जो लग रहा है वो तो ये है कि पासिंग the buck on वाली सिचुएशन है कि वाजे मेरा नहीं आपका था, मेरा नहीं आपका था, गृह मंत्री की गलती है, परमवीर की गलती है, अरे किसकी गलती है इससे मतलब नहीं है जनता को।
जो सबसे बड़ा महत्वपूर्ण सवाल एक और है कि जनता सबसे ज्यादा जो बोलती है कि Anil Deshmukh तो कुर्सी से चिपके हुए थे, उन्होंने नैतिकता के आधार पर दिया ही नहीं इस्तीफा। सब लोग बोल रहे हैं बहुत बहुत शुक्र है देवेंद्र फडणवीस का, अगर देवेंद्र फडणवीस अगर दबाव नहीं बनाते तो अभी भी ना तो ये स्कैम निकल के आता, ना 100 करोड़ की उगाही के मामले सामने आते और अभी भी Anil Deshmukh अपनी जगह पर ही रहते।
देखिए, देवेंद्र फडणवीस जी ने जो किया है वो कमेंडेबल है, नहीं तो Maharashtra सरकार ने इस केस को दबा दिया था। वाजे ने पहले ही मनसुख हिरेन की हत्या कर दी थी, कहीं ना कहीं जो चीजें अभी तक निकल कर आ रही हैं, केस दबाने की कोशिश हो चुकी थी और तमाम सारी चीजें थी, केस को दबाने की कोशिश की गई, सब कुछ हो गया था, लीपा पोती करके ये एक दिखा दिया गया था कि मनसुख हिरेन ने वहां पर गाड़ी खड़ी की और उसके बाद उन्होंने सुसाइड कर लिया डर के मारे, वो थ्योरी बन चुकी थी। अगर देवेंद्र फडणवीस जी इस चीज में फैक्ट्स लेकर नहीं आते, तथ्य लेकर नहीं आते, तो ये इतना सब कुछ निकल कर नहीं आता।
अगर उन्होंने मेहनत की होती, अगर थोड़ा सा भी पुलिस ने इन्वेस्टिगेट किया होता तो उनको निकल कर आ जाती चीजें, लेकिन उनको निकालना नहीं था ना, उनके लिए तो क्लियर था। वो नहीं चाहते थे कि केस बाहर निकल कर आए। जब आपका गुड टू गो मैन, जिसको आपने रॉबिनहुड पांडे बनाया हुआ था अपनी सरकार का, जब वही किसी का मर्डर कर रहा है तो सरकार क्यों चाहेगी कि इस तरह की चीजें बाहर निकल कर आए? मैं तो कहता हूं CBI अब जिस तरह से जाएगी तो उनको भी वो देंगे, उन्होंने एनआईए को भी मदद किया, जितनी भी चीजें हैं ये बहुत जरूरी है, क्योंकि ये इस तरह से है कि आप सत्ता में बैठे हुए हैं तो आप गुंडागर्दी भी करेंगे, लोगों को मारेंगे भी, उनसे उघाई भी करेंगे और अंत में आप जो चाहेंगे करेंगे, क्योंकि आप सरकार में हैं तो आप बॉस हैं। लेकिन हम एक लोक-, लोकतंत्र में रहते हैं जहां पर ज्यादातर, और ज्यादातर नहीं, करीब अगर 100 में से 100% बात करें तो वही जनता ही मालिक होती है, वही तय करती है किसको सरकार में रहना है किसको नहीं। हाँ, कुछ लोग पीछे के दरवाजे से सत्ता की चाबी पा लेते हैं, लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि वो जो चाहेंगे करेंगे, ऐसा नहीं हो सकता।
एक और सबसे महत्वपूर्ण बात जो आती है वो ये गौर करने की बात कि जब Sushant Singh राजपूत का मामला आया था और Maharashtra सरकार सबसे ज्यादा जो जानी जाती है वो है मर्डर केस को सबसे ज्यादा सुसाइड बनाने पे, तो जनता की ये भी मांग उठ रही है कि अब दोबारा से जांच पड़ताल होनी चाहिए CBI को, क्योंकि पहले जब वो मुख्यमंत्री थे तो तथ्य चेंज हो सकते हैं, फैक्ट्स और जो भी सबूत थे उससे गुमराह करने की कोशिश की गई होगी।
देखिए, मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं जहां तक बात Sushant Singh राजपूत की है, चाहे उसके बाद दिशा सालियान की है, चाहे उसके बाद ये तमाम मनसुख हिरेन की बात है, ये अपने आप में कड़ी दर कड़ी जुड़ती जा रही है। जिस तरह से Maharashtra सरकार ने ये चीजें की हैं, ये कहीं ना कहीं इन्वेस्टिगेट होने की तो जरूरत है। बेस्ट पार्टी है कि चलिए CBI वहां पर इन्वेस्टिगेट कर रही है, एक जगह एनआईए कर रही है, अब इस केस को भी CBI इन्वेस्टिगेट करेगी। ये मामला मसला जो ये सारे जो चीजें हैं ये इतनी आसान है नहीं जितनी आसान चीजें दिखती हैं, क्योंकि Maharashtra सरकार का इंटेंशन पूरा का पूरा ही शक के घेरे में है और इसको बाहर निकालना बेहद जरूरी है। पुलिस हर चीज पर लीपापोती करती आ रही है, जो कि इस देश की सबसे बेहतरीन, दुनिया की सबसे बेहतरीन पुलिस थी, लेकिन जब ऊपर ऐसे लोग बैठ जाते हैं तो चीजों में सुधार आना शायद इम्पॉसिबल है। तो मुझे लगता है कि हाँ, हम उम्मीद करें कि चीजें बेहतर होंगी।
जनता की तरफ से एक और जो बड़ी मांग उठ रही है सोशल मीडिया पर वो ये है कि Uddhav Thackeray का इस्तीफा जरूर होना चाहिए, क्योंकि Uddhav Thackeray ना तो कुछ बोलते बन रहे हैं, ना ही जो उनके ऑब्वियस एमवीए सरकार में, चाहे वो NCP के नेता हो Anil Deshmukh, लेकिन उन्होंने तब भी मौन व्रत रख रखा है। और क्या मजबूरी है कि एक के बाद एक खुलासे हो रहे हैं, लेकिन तब भी सरकार, सरकार बरकरार ऐसी ही चल रही है।
एमवीए मतलब ये महाविकास अघाड़ी नहीं है, ये महाविचलित अघाड़ी है। प्रॉब्लम Uddhav Thackeray के साथ कई सारी हैं। वो बोले क्या, पहले आकर वाजे के लिए बैटिंग कर दी, अब उस स्टैंड को चेंज कर लिया है। अब Shivsena कहती है कि नहीं, वाजे गलत आदमी थे, ऐसा कैसे हो रहा था, Anil Deshmukh के अंतर्गत ऐसे तो नहीं हो सकता, वो उन पर बात, बात डाल रहे हैं। अब आकर वो उनके बारे में भी बात नहीं कर सकते, क्योंकि अगर NCP के बारे में कुछ बोला तो कुर्सी नीचे से निकल जाएगी। तो उन्होंने सोच लिया है कि किसी के बारे में बोलें, अपना स्टैंड चेंज करें या कुछ करें, इससे बेहतर है चुप रहकर बीत जाए। लेकिन ये जनता या फिर भारतीय जनता पार्टी बीतने नहीं देगी, क्योंकि आपको जवाबदेही तो आपकी है। जहां तक बात रिजाइन करने की है, मुझे नहीं लगता कि वो रिजाइन करेंगे, जाहिर है, क्योंकि सत्ता एक ऐसी चीज होती है, इंसान बहुत जल्दी से छोड़ने को तैयार नहीं होता, लेकिन इतना जरूर तय है कि कहीं ना कहीं जिस तरह से ये चीजें हुई हैं, इनको देखते हुए उनकी क्रेडिबिलिटी पहले ही बुरा हाल था, पूरी तरीके से डैमेज हो चुकी है। बेहतर होगा कि वो अपने आप ही स्टेप डाउन हो जाए, नहीं तो जिस तरह की सिचुएशन है लग नहीं रहा कि सरकार बहुत ज्यादा दिन चलेगी।
बहुत बहुत शुक्रिया।